तो दोस्तों, इस पिक्चर को ध्यान से देखो और बताओ कि यह बच्चा इन दोनों में से किसका है, ए नंबर वाली दया का या फिर बी नंबर वाली बबीता का। सोचिए, समझिए और अपना जवाब हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो गाइस, अगर आप पिक्चर को ध्यान से देखोगे तो जैसा तिल बबीता के चेहरे पर है सेम वैसा ही तिल इस बच्चे के चेहरे पर भी है। इसका मतलब यह बच्चा बबीता का है। अब इस पिक्चर में इन इमोजीज को ध्यान से देखिए और बताइए कि इन इमोजीज में से कौन सी इमोजी सबसे डिफरेंट है। देखिए, सोचिए, समझिए और अपना जवाब हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो गाइस, ये रही वो सबसे डिफरेंट इमोजी। अगर आपको भी मिल गई थी तो वीडियो को लाइक करके बताएं। अब इन दोनों पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताइए कि इन दोनों पिक्चर में कौन से थ्री डिफरेंसेस हैं। अगर आपकी आंखों में है दम तो वो थ्री डिफरेंसेस ढूंढकर जल्दी से कमेंट कीजिए। तो गाइस, ये रहे वो थ्री डिफरेंसेस। अगर आपको भी मिल गए थे तो आपकी आंखें हैं हंड्रेड परसेंट फाइन। अब इन दोनों पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताइए कि इन दोनों पिक्चर को मिलाकर कौन से लड़की का नाम बनता है। सोचिए, समझिए और अपना जवाब हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो गाइस, इसका सही जवाब होगा सिमरन। It means Simran. अब बताइए कि ऐसी कौन सी चीज है जो पानी पीते ही मर जाती है। सोचिए, सोचिए और अपना जवाब हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो गाइस, इसका सही जवाब होगा प्यास। अब इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताइए कि इस पिक्चर में अय्यर को जहर तो इन दोनों नौकरानियों में से किसने दिया है। ए नंबर वाली बबीता ने, बी नंबर वाली दया ने। सोचिए, समझिए और अपना जवाब हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए।